नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, अतिथि शिक्षक जो नई भर्ती 2018-19 की होने जा रही है, उसकी पूरी रूपरेखा इस वीडियो के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ। काफी महत्वपूर्ण जानकारी है जो कि अतिथि शिक्षक भर्ती को लेकर है। आप कब, क्या और कैसे आपको करना है, पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा और डेट बाय डेट आपको एक प्रूफ के माध्यम से भी बताऊंगा कि ये प्रूफ के साथ आप देख लीजिए कि आपको क्या करना है। और काफी लोग परेशान हैं इस भर्ती को लेकर, तो उनकी भी समस्याएं इस वीडियो के माध्यम से समझाने की कोशिश करूंगा। तो स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि समय सीमा, समय सीमा को आप याद रख लें। यहाँ देखिए, सबसे पहले guest faculty management system portal. अब काफी लोग ये सवाल कर रहे हैं कि मैंने सर डी एड इसी साल की है या बी एड मैंने इसी साल की है, क्या मैं उसको ऐड करा सकता हूँ? तो बिल्कुल नहीं करा सकते आप, क्योंकि यहाँ आप पढ़ लें एक बार अच्छे से कि guest faculty management system portal में पंजीकृत जो पोर्टल है अतिथि शिक्षक का, उसमें पंजीकृत सत्यापित जो कि प्रिंसिपल से सत्यापित हो चुके हैं, आवेदक द्वारा पूर्व में दर्ज, एक शब्द दिख रहा है पूर्व में दर्ज, तो जो पहले आपने पूर्व में दर्ज कराया है डॉक्यूमेंट, केवल उन्हीं के बेस पर आपका 2018-19 में सिलेक्शन होगा, ना कि आपका जो अभी डॉक्यूमेंट आपके कंप्लीट हुए हैं। डीएड की बात करें आप बीएड की करें, कोई ग्रेजुएशन की मार्कशीट की बात कर रहा है कि मैंने की है, और नए रजिस्ट्रेशन की बात भी बहुत हो रही है, तो नए रजिस्ट्रेशन की किसी भी प्रकार की जानकारी अभी तक सामने नहीं आई है। और जानकारी जितनी जल्दी अगर मिलती है तो मैं आपको बिल्कुल तुरंत आपको अलर्ट करूंगा, तो आप उसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो पूर्व में दर्ज है विषय, प्राप्तांक, पूर्णांक, आधार नंबर, केवल आप तीन चार चीजों में ही संशोधन करा सकते हैं। यहाँ देखें, विषय, आपके जो प्राप्तांक हैं और पूर्णांक हैं, आधार नंबर, इनमें आप संशोधन करा सकते हैं, ना कि नई चीज आप इसमें ऐड नहीं कर सकते हैं 2018-19 के लिए। तो ये चीज आप बिल्कुल याद रखें और इसके लिए समय कम है आपका, 9 से 12 जुलाई तक इसको आप कर लें कंप्लीट। आप किसी डॉक्यूमेंट में आपकी मिस्टेक, तो उसको आप कैसे चेक करेंगे कि मेरे डॉक्यूमेंट में मिस्टेक, तो इसके लिए भी मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आपको चेक करना है। तो आप किसी भी वेबसाइट पर जाएं और यहाँ आप लिख दें एमपी एजुकेशन, और यहाँ क्या करना है आपको, फिर करना लॉगिन। और ये काम आप मोबाइल पर भी कर सकते हैं। मोबाइल पर आप बिल्कुल ये सेम तरीके से यहाँ कर सकते हैं कि आपको मोबाइल के गूगल या यूसी में आप चलाते हैं तो उसमें क्या करना है, आपको लिखना है एमपी एजुकेशन, और यहाँ देखना आप क्लिक किया जैसे ही आप, तो यहाँ देखिए मेन मेन्यू पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ देखें गेस्ट फैकल्टी पर आपको क्लिक करना है। और जैसे गेस्ट फैकल्टी पर क्लिक करेंगे तो आप अतिथि शिक्षक जो प्रबंधन प्रणाली वो ओपन हो जाएगी। तो जैसे ही आप एमपी एजुकेशन प्रबंधन प्रणाली में पहुंचेंगे तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, आपका जो स्कोर कार्ड है उसको देख लें। स्कोर कार्ड देखने के लिए गेस्ट फैकल्टी स्कोर कार्ड यहाँ आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको लिखना है अपना आधार नंबर। मान लीजिए मैं एक आधार नंबर ले लेता हूँ और वो रजिस्टर्ड है, किसी दोस्त का है मेरा, तो उसको लिख लेते हैं। आधार नंबर लिखा आपने, इसको आप क्या करें, यहाँ से कॉपी करके यहाँ कंफर्म कर दें। तो यहाँ आपको लिखना है यूजर नेम में लिखना है आपको आपका नंबर, तो नंबर आपको लिखना है, मोबाइल नंबर आपका जो रजिस्टर्ड है, आपने रजिस्टर्ड कराया है, उसको आप यहाँ डालेंगे और पेस्ट कर देंगे। अब यहाँ देखें आप, तो अपना जो कोड है उसको डाल दें, इसको आप कर दें क्लियर। तो स्कोर कार्ड आपका इस तरह से दिखेगा, ये स्कोर कार्ड दिख रहा है। आप यहाँ आप चेक करें कि अपना जो नाम है वो सही है, दिनेश कुमार कुशवाहा, ये मेल सही है, फादर नेम सोहनलाल। अब यहाँ इसका ग्राम है, ये क्लियर हो गया। आप यहाँ देखें सब्जेक्ट आपका, आपने जो एमपी बोर्ड में रोल नंबर चेक कर लें अपना, टोटल मार्क्स में से कितने आपको मिले हैं, 235 है ना। और एमपी बोर्ड ट्वेल्थ क्लास यहाँ चेक कर लें, 450 में से 277। और गवर्नमेंट ग्रेजुएशन जो की है उसमें रोल नंबर चेक करें आप, और टोटल मार्क्स है उनतालीस सौ पचास में से सत्ताईस सौ पचहत्तर। और बीएड डिग्री जो है उसका रोल नंबर और 1100 में से सात सौ उनचास नंबर को मिले। तो यहाँ ये जानकारी आप बिल्कुल क्लियर कर लें। अब स्कोर कार्ड देखने के बाद हम वापस आते हैं अतिथि शिक्षक प्रबंधन प्रणाली और यहाँ देखें आप वैकेंसी, तो वैकेंसी पर आप क्लिक करें। यहाँ देखें सिलेक्ट टू डिस्ट्रिक्ट, एक किसी भी आप डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट कर लें। तो यहाँ मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ दिशा, और यहाँ डाल देता हूँ ब्लॉक, आपको डालना है कुरवाई, कोई भी डाल दें आप जिस ब्लॉक से हैं। और यहाँ कोई सा भी आप जिस प्राइमरी का आप चेक कर रहे हैं या एमएस या हाई सेकेंडरी या हायर सेकेंडरी की, तो इसका आप एमएस का डाल देते हैं और सिलेक्ट में डाल देते हैं मैथ, कोई सा भी जिस सब्जेक्ट से आप हैं उसको आप डालें। और यहाँ डालना है आपको कोड, जो कोड बता रहा है उसको डालना है। कोड डालने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है नीचे। तो इस तरह से आप वैकेंसी देखें तो ये इतनी वैकेंसी एक ब्लॉक के अंदर है, कुरवाई ब्लॉक के अंदर जो मैथ की जगह है वो इकसठ वैकेंसी निकली हुई। तो इनको आप देख लें कि आप किस स्कूल को चॉइस करना चाह रहे हैं, जो कि आगे बताऊंगा मैं इसकी डेट। तो यहाँ देखिए डाइस कोड भी है, तो आप डाइस कोड भी लिख कर रख लें। तो ये सारा काम आप मोबाइल पर भी कर सकते हैं। तो मोबाइल का आपको तरीका बता दिया मैंने, तो ये जानकारी आप बिल्कुल कंप्लीट कर लें अपनी। तो ये आप इतनी चीज़ें कंप्लीट करें कि वैसे ये आप स्कोर कार्ड में देख सकते हैं। इसकी जो लास्ट तारीख बताई जा रही है कि 9 से 12 जुलाई तक ये काम कर लें आप। स्कोर कार्ड द्वारा सहित विद्यालय में आवेदन प्रस्तुत करना, जो आपका स्कोर कार्ड सहित विद्यालय में आवेदन प्रस्तुत करने की तारीख जो है वो 14 से 21 जुलाई बताई जा रही है। और विद्यालय स्तर पर काम होगा जो एसएमसी द्वारा पैनल तैयार का अनुमोदन कार्य होगा वो 24 जुलाई को होगा। और पैनल के आवेदकों को आमंत्रित किया जाएगा, जो पैनल तैयार होगा उसमें 24 जुलाई को आमंत्रित किया जाएगा। और पैनल के आवेदकों द्वारा विद्यालय में उपस्थित 25 से 26 जुलाई बताई जा रही है। और ये प्राचार्य कार्य होगा सत्यापन का, वो होगा 28 जुलाई को कार्य होगा। तो ये डेट भी मैंने आपको बता दी है, आगे भी समझ लेते कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। और यहाँ देखें हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी के लिए ये बताई जा रही है डेट, तो इसको भी आप बिल्कुल नोट कर लें। तो आवेदकों द्वारा विद्यालय का चयन गेस्ट फैकल्टी मैनेजमेंट पोर्टल पर जो चॉइस फिलिंग होगी वो 14 से 17 जुलाई। ये काफी बार मुझसे पूछा जा रहा प्रश्न है, चॉइस फिलिंग कब होगी, तो यहाँ देख लें आप 14 से 17 जुलाई। मैं अपनी तरफ से नहीं बता रहा हूँ, आपको पत्र के अनुसार बता रहा हूँ कि 14 से 17 जुलाई को चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगी। तो दो दिन बाद चॉइस फिलिंग आपकी पासवर्ड रीसेट भी होगा। तो काफ़ी लोग कह रहे हैं कि पासवर्ड भी रीसेट नहीं हो रहा, तो जिस तरह से पासवर्ड की मुझको जानकारी मिलती है तो मैं आपको बता दूंगा, लेकिन चॉइस फिलिंग आप देखें 14 से 17 जुलाई को होगी। और guest faculty management system portal पर विद्यालय विषयवार पैनल जनरेट होगा, जो होगा 19 जुलाई को ये पैनल जनरेट होगा। और विद्यालय स्तर पर एसएमसीडी द्वारा पैनल का अनुमोदन 20 जुलाई को होगा। और पैनल में शामिल आवेदक द्वारा संबंधित विद्यालय को अपनी सहमति 21 से 22 जुलाई को दी जाएगी। पैनल के कुरान क्रमांक से आवेदक द्वारा विद्यालय में उपस्थिति 22 जुलाई को होगी और संकुल प्राचार्य द्वारा विद्यालय में जो संबंधित जनरेट पोर्टल होगा वो होगा 24 जुलाई को होगा। तो ये हाई स्कूल और हाई सेकेंडरी के लिए था नियम। तो दोस्तों ये थी वो जानकारी जो अतिथि शिक्षक से संबंधित थी। काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी मैंने अतिथि शिक्षक से संबंधित बताई है, क्योंकि काफ़ी लोग डेट में मिस्टेक कर रहे हैं कि डेट उन्हें पता नहीं है, तो डेट भी मैंने इस वीडियो में बताई है, तो आप बिल्कुल उनको नोट कर लें, एक दो बार देख लें रिवीजन कर कर के। और दोस्तों मैंने आपको स्कोर कार्ड भी बता दिया है कैसे आप अपने मोबाइल पर स्कोर कार्ड देख सकते हैं, अपनी जो मिस्टेक है तो उसको भी चेक कर लें, और अगर नहीं है मिस्टेक तो बिल्कुल आप घबराने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन काफ़ी लोग और भी सवाल कर रहे हैं कि सर नए रजिस्ट्रेशन कब होंगे, क्या मैं 2018-19 के लिए आवेदन कर सकता हूं। तो नए रजिस्ट्रेशन की अभी तक किसी प्रकार की जानकारी नहीं है और आती है तो मैं आपको बता दूंगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि नई जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों एक नई वीडियो के साथ मिलते हैं। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।